कहते हैं मनुष्य को ज्ञात हर बीमारी के लिए एक पौधा होता है जो कि उसे ठीक करता है। यह आज की बात नहीं है, यह हमारे पूर्वज यानी कि 100 साल 200 साल ही नहीं, कम से कम हज़ार साल पहले भी इससे बीमारी को ठीक किया जाता था। तब ना एलोपैथी था ना होम्योपैथी था, था तब सिर्फ आयुर्वेद। हमें बस प्रकृति उपचारों के लिए गुणों की खोज करते रहना होगा। इस कहावत के अनुसार आपको कुछ अंदाज़ा तो हो गया होगा कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं। यह एक ऐसी व्यवस्था है जो दुनिया की प्राचीन चिकित्सा प्रणालियों में से एक है और इसकी जड़ें वैदिक काल से है। जी हाँ, यह आयुर्वेद है। आयुर्वेद से संबंधित यह BAMS यानी कि bachelor of Ayurvedic medicine and surgery course के बारे में इसे भारत में उपचार के सबसे पुराने तरीके में से एक माना जाता है। तो आज मैं आपको उसी बारे में जानकारी दूंगा और इस वीडियो के अंत तक आयुर्वेदिक की डिग्री कोर्स के संबंधित आपको उसके सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे, जैसे कि BAMS kya hota hai, Eligibility क्राइटेरिया क्या है, how to get admission यानी कि आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं, Duration यानी कि कोर्स की Duration कितनी है, कितनी अवधि है, Syllabus, इसके Syllabus के बारे में जानेंगे, Top Colleges प्राइवेट और गवर्नमेंट के बारे में जानेंगे जो BAMS course को ऑफर करता है, Career Prospects मतलब कि करियर की क्या संभावना है, Salary यानी कि आप BAMS course करने के बाद आप कितनी Salary की उम्मीद रख सकते हैं। तो इन सभी पॉइंट्स को हम डिटेल में जानेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखें और समझने का प्रयास करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आयुष और स्वागत है आपका Best Fact Fair के यूट्यूब चैनल में। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में प्रेस करें बेल आइकन पे ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करे। सबसे पहले शुरू कर लेते हैं एकदम बेसिक से सवाल से कि BAMS होता क्या है। BAMS ka full form होता है bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. यह भारत और कुछ अन्य एशियाई देशों में दी जाने वाली आयुर्वेद पर केंद्रित मेडिकल में एक प्रोफेशनल डिग्री है, जिसकी अवधि साढ़े पाँच साल की है, जो कि एक साल की ज़रूरी इंटर्नशिप इसमें शामिल है। BAMS ग्रेजुएट को भारत में ज़्यादातर राज्यों के सरकार द्वारा अप्रूविंग लाइसेंसिंग बॉडी के साथ रजिस्टर होने के बाद मेडिकल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करने का अनुमति होती है। आयुर्वेद न केवल इलाज प्रदान करता है बल्कि बीमारियों को दोबारा होने से भी रोकता है। यह हम कह सकते हैं कि bachelor of Ayurvedic medicine and surgery medical के फील्ड में एक आ, कह सकते हैं कि इंटीग्रेटेड डिग्री है, जो कि आयुर्वेद दवाओं और जड़ी बूटियों के अलावा इस क्षेत्र में आपको अन्य इलाज की तकनीकें भी शामिल है, जैसे कि body massage, purification, detoxification, meditation and dietary changes. BAMS करने के लिए आपको क्या Eligibility क्राइटेरिया चाहिए वो समझ लेते हैं। ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से आपने अगर पीसीबी किया है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से अगर, तो मिनिमम इसमें 50% चाहिए और ओबीसी एससी एसटी वालों को 40% मार्क्स चाहिए होते हैं।
BAMS कोर्स में शामिल किए जाने वाले जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं उसको आपको देना पड़ता है, जिसमें आपकी मिनिमम एज सत्रह वर्ष होने चाहिए। अब जानते हैं कि कैसे आप BAMS में एडमिशन ले सकते हैं। तो जो कैंडिडेट एंट्रेंस एग्ज़ाम देते हैं उनके रैंक के अकॉर्डिंग उनको एडमिशन मिलती है। तो वही कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो एंट्रेंस एग्ज़ाम के रैंक और टेन प्लस टू की जो मार्क्स है दोनों के आधार पे इसमें एंट्रेंस देते हैं, यानी कि एडमिशन दे देते हैं। तो दोनों तरीके के आपका जो है वो Eligibility क्राइटेरिया है, इन दोनों चीज़ों को आप देख सकते हैं। हालांकि अलग-अलग जो है वो आपको यूनिवर्सिटीज़ पे डिपेंड करता है। अब जानते हैं BAMS कोर्स का Syllabus क्या होता है। BAMS डिग्री कोर्स मूल्य तीन चरणों में डिवाइड किया गया है, जो कि प्रोफेशनल वन, प्रोफेशनल टू और प्रोफेशनल थ्री है। प्रोफेशनल वन की बात कर ले तो इसमें आप पढ़ते हैं history of Ayurveda, modern anatomy, physiology, Ayurvedic classical text and Sanskrit language इत्यादि। प्रोफेशनल टू की बात कर ले तो इसमें आता है social and preventive medicine, Ayurvedic, toxicology, pharmacology and pharmaceutics, diagnosis and clinical method, pulse, diagnosis, Ayurvedic classical text इत्यादि पढ़ते हैं। वही प्रोफेशनल थ्री की बात कर ले तो इसमें आप पढ़ते हैं modern aspects of general medicine, gynaecology and obstetrics, general surgery and pre surgical techniques, paediatrics, medical ethics, ophthalmology, health regulation, yoga, general medicine, ENT और पंचकर्मा जैसे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने को मिलते हैं। इन तीनों प्रोफेशनल की बात कर ले तो इनकी अवधि जो है वो डेढ़ डेढ़ साल की होती है। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि इसके बाद आपको इंटर्नशिप भी करनी पड़ती है। Top Colleges के बारे में बात कर ले तो पहले हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करेंगे, उससे पहले हम जान लेते हैं कुछ प्राइवेट कॉलेज के बारे में। प्राइवेट कॉलेज ऐसे कि है Acharya Deshbhushan Ayurvedic medical college and hospital, दूसरा है जो कि ये कर्नाटका में है, दूसरा है Aligarh Unani and Ayurvedic medical college जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। उसके बाद है अभिलाषी यूनिवर्सिटी जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है। दादर एंड धन्वंतरी आयुर्वेदिक कॉलेज जो कि चंडीगढ़ में स्थित है। अब टॉप गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर ले जो कि है state Ayurvedic college and hospital जो कि लखनऊ में स्थित है, government Ayurveda college and hospital जो कि नागपुर में स्थित है, गवर्नमेंट आयुर्वेदा कॉलेज जो कि रायपुर में स्थित है छत्तीसगढ़ में। एंड बात कर ले उसके बाद जो है Dayananda Ayurvedic college hospital and pharmacy जो कि जलंधर में स्थित है। अब जान लेते हैं BAMS कोर्स की आ, जो Fee Structure क्या होगी। तो BAMS डिग्री की बात कर ले तो ये डिपेंड करता है अलग अलग इंस्टीट्यूट अलग अलग कॉलेज में। वही अगर लमसम बात कर ले एन एवरेज की तो आपको पचास हज़ार से लेके चार लाख तक का आपका जो है फ़ी लग सकता है।
अब जानते हैं BAMS के बाद क्या कैरियर की संभावनाएं हो सकती है। हाल ही के रिकॉर्ड से पता चलता है कि आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट सिस्टम फिर से अपना ज़मीर धीरे धीरे हासिल कर रहा है, लेकिन निश्चित रूप से यह केवल भारत और भारतीय उपमहाद्वीप के देशों में ही नहीं बल्कि अन्य विकसित देशों में भी हो रहा है, जिससे आयुर्वेदिक उपचार प्रणाली के क्षेत्र में ज्ञान और विशेषज्ञ वालों पेशेवरों के लिए लाभदायी साबित होगा। जो इसकी रोजगार है इसकी सेक्टर भी बढ़ती जाएगी। व्यक्ति को निजी और सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर, फार्मेसी और मैनेजर के रूप में रोजगार प्रदान होगा। भारत और अन्य देशों में मैन्युफैक्चरिंग और रिसर्च के क्षेत्र में काम करने वाले कई संगठनों क्वालिटी कंट्रोल, मैनेजर और रिसर्च के रूप में आयुर्वेदिक डिग्री होल्डर की आवश्यकता होगी। Ayurvedic medicine and surgery bachelor की डिग्री प्राप्त करने वाले उम्मीदवार भी डॉक्टर कहलाते हैं, अपनी निजी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। BAMS डिग्री वाले जो कह सकते हैं कि उम्मीदवार ज़रूरी परमिशन प्राप्त करने के बाद ही आयुर्वेदिक दवाओं की अपनी खुद की दुकान भी खोल सकते हैं। आयुर्वेदिक के क्षेत्र में मास्टर्स डिग्री या फिर उससे ऊपर की डिग्री प्राप्त करने के बाद निजी और सरकारी आयुर्वेदिक संस्थानों में लेक्चरर और साइंटिस्ट के रूप में रोजगार प्राप्त कर सकते हैं। BAMS करने के बाद लगभग आपको कितनी Salary मिल सकती है, आइए जानते हैं। मूल रूप से BAMS डिग्री होल्डर की Salary उनकी अपनी विशेषज्ञता और उसकी संगठन पर निर्भर करती है जिसमें वह काम कर रहे हैं। हालांकि BAMS डिग्री हाल ही की शुरुआत की बात कर ले तो बीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार तक उम्मीद कर सकते हैं। कुछ जो विशेषज्ञता और नौकरी के अनुभव के बाद आपको वेतनमान जो है वो बढ़ जाती है, जबकि सरकारी संगठन में काम करने वाले डॉक्टर की राज्य की नीति और अनुसार जो वेतनमान जो मिलता है उनके क्षेत्र में वो प्राइवेट प्रैक्टिशनर के रूप में इनका कोई भी ऊपरी दायरा नहीं है, वो एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख और पाँच लाख तक भी जा सकता है। दोस्तों ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट करके बताएं अगर किसी आप अन्य टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।